Hello guys, welcome to my YouTube channel medrenal with dialysis. आज का हमारा टॉपिक रहेगा कि फ्रेजेनियस की जो 5008 एच मशीन होती है उस पर हम ट्यूबिंग को कैसे सेट करेंगे और पेशेंट का connection किस तरीके से होता है। सबसे पहले हम मशीन को ऑन करेंगे। मशीन को ऑन करने के लिए हम इस बटन को क्लिक करेंगे। ये ऑन करते ही हमें स्क्रीन पे कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, ट्रीटमेंट और डिसइंफेक्शन, है ना। तो सबसे पहले ये ऑन होगा, उससे पहले हमें मशीन की क्लीनिंग करनी है, both outer and inner side पे। आउटर साइड पे मतलब ये जो स्क्रीन दिख रहा है ये सारे को हमें क्लीन करना है। इसको क्लीन करने के लिए हम बेसिलोसिड केमिकल का यूज़ करते हैं। आपके यहाँ पे कौन सा केमिकल यूज़ होता है वो मुझे कमेंट बॉक्स में आप बताइए। Then उसके बाद इनर, इनर से भी मशीन के अंदर भी क्लीनिंग होना ज़रूरी है। जैसे कि आप सभी को पता है कि इसमें हम थ्री टाइप्स के होते हैं। पहला होता है water rinse, then hot rinse, then cold disinfectant, है ना। तो अभी हम क्या करेंगे, हम पहले सबसे पहले रिंस देंगे। रिंस कंप्लीट होने के बाद, रिंस कंप्लीट जैसे ही होता है, जैसे ही कंप्लीट होगा उसके बाद हम ट्रीटमेंट में जाएंगे। ट्रीटमेंट में जाने के बाद ये टेस्ट पे लेगा। टेस्ट पे लेने के लिए हमें ये पार्ट ए जो है एसिड कंसंट्रेशन उसमें कनेक्ट करना है एंड पार्ट बी यहाँ पे हम बाई बैग यूज़ करेंगे जो बाइकार्बोनेट होता है। ये ऑनलाइन मशीन की ये सेट हो गई है। Then उसके बाद ये टेस्ट पे हो गया। टेस्ट जब तक कंप्लीट होता है तब तक हम priming कर सकते हैं। तो priming के लिए हमने पहले N S with heavy set ले लिया है। अब हम डायलेजर लेंगे। डायलेजर में हम डायलेजर को उल्टा रख लेंगे और सबसे पहले जो आर्टेरियल लाइन है डायलेजर की, है ना, डायलेजर के आर्टेरियल लाइन को हम कनेक्ट करेंगे। Then उसके बाद ये जो पंप आप देख रहे हैं ब्लड पंप, इस पे कनेक्ट करेंगे। थोड़ा सा हल्का क्लिक करने पे ये जो सेंसर है ये बाहर आ जाता है, जिस पे हम इसको सेंसर को कनेक्ट कर देंगे। सेंसर ये जो आप लाइन देख रहे हैं ये हिपेरिन लाइन है जिसको हमने आउटसाइड पे कर दिया है। Then उसके बाद ये जो ब्लड वॉल्यूम मॉनिटर है, ये ब्लड वॉल्यूम मॉनिटर है और नीचे ये जो आप देख रहे हैं ये क्या है, ब्लड टेम्परेचर सेंसर है। इसको कनेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, वेनस ट्यूबिंग को सेट करेंगे। तो सबसे पहले डायलेजर में सेट करेंगे। Then उसके बाद वेनस चैम्बर, ये जहाँ पे आप देख रहे हैं इसको थोड़ा सा हल्का पुश करेंगे तो ये कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ये नीचे सेंसर्स हैं, वेनस ब्लड वॉल्यूम मॉनिटर और आर्टेरियल वेनस टेम्परेचर सेंसर है, ठीक है। Then other side से हम ड्रेन के लिए उसको कनेक्ट कर देंगे। ये सारी ट्यूबिंग सेट हो गई है। ट्यूबिंग सेट होने के बाद हमारा ये जो डोर है इसको हम क्लोज़ कर देंगे। डोर क्लोज़ हो जाने के बाद हम देख लेंगे कि अच्छे से टाइट है कि नहीं। ये सेट होने के बाद ये जो एनएस है इसको आप पहले भी कनेक्ट कर सकते हैं और इसको आप बाद में भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो हमने ये बाद में कनेक्ट कर दिया है। अब ये कनेक्ट हो गई है। अब जो एनएस है यहाँ से जाएगी। डोर क्लोज होने के बाद आप स्क्रीन पे देखेंगे, स्क्रीन पे हमें दिखाई देगा ये ट्यूबिंग पूरी सेट हो गई है। अब यहाँ पे जो ब्लड पंप है ये प्री प्रिपरेशन लिखा हुआ है। प्री प्रिपरेशन जब हम क्लिक करेंगे तो ब्लड पंप ऑन करने का ऑप्शन आएगा। ब्लड पंप जैसे ही ऑन करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो ऊपर ज़ीरो लिखा हुआ है मॉनिटर पे, ये पंप चल रहा है यहाँ पे।
हंड्रेड है तो आप हंड्रेड से टू हंड्रेड के बीच में हम priming कर सकते हैं। Priming वॉल्यूम क्या होती है उसके ऊपर एक अलग से वीडियो हम बाद में बनाएंगे, अभी ये है, ठीक है। Then उसके बाद एन एस पूरे सर्किट में क्या होगा, जाएगा। जाने के बाद ये हमारा priming कंप्लीट होने के बाद हम सर्कुलेशन पे डाल देंगे। सर्कुलेशन में क-, डालने के लिए, डालने के लिए हम क्या करेंगे, आर्टेरियल और जो वेनस लाइन है उसको हम कनेक्टर के थ्रू कनेक्ट कर देंगे और सर्कुलेशन में डाल देंगे। Then उसके बाद जब तक हमारा क्या हो गया, टेस्ट कंप्लीट हो गया। कंप्लीट होते ही ऑप्शन आता है कपलिंग का, तो कपलिंग हम कनेक्ट करेंगे। ये दो कंपार्टमेंट होते हैं, ब्लड कंपार्टमेंट और डायलिसिस। तो डायलिसिस कंपार्टमेंट में हम क्या करेंगे, इसको पोर्ट को कनेक्ट कर देंगे। अब कपलिंग हो चुकी है। कपलिंग होने के बाद मशीन पे दिखा देगा ये हमारी मशीन कनेक्ट के लिए पूरी रेडी हो चुकी है। वहाँ पे प्री प्रिपरेशन जो लिखा है यहाँ पे ये है। Then उसके बाद हम यूएफ टाइम और यूएफ गोल सेट कर लेंगे। ये यहाँ पे जाने के लिए आपको यूएफ मेन्यू जो लिखा है, यूएफ मेन्यू में आप जाएंगे तो यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आइसो जो Dialysis है उसका भी ऑप्शन दिया हुआ है। Then dialysate पे जाएंगे तो कंडक्टिविटी दिखाई देगी। प्री प्रिपरेशन में मैंने बता ही दिया कि priming आएगा, यहाँ पे कौन सा डायलिजर आप यूज़ कर सक रहे हैं वो दिखाएगा। Then last में जो स-, सिस्टम है यहाँ पे पूरे ट्यूबिंग सेट का दिया हुआ है कि आपने कैसे कैसे सेटिंग की है। ये क्लीनिंग का ऑप्शन है। Then system, system में ये इसका लाउडनेस, ब्राइटनेस, ये सारी चीज़ें आप सेट कर सकते हैं। Then उसके बाद ट्यूबिंग कनेक्ट होने के बाद हम पेशेंट में कनेक्ट कर देंगे। जैसे आप नॉर्मल मशीन में करते हैं वैसे ही सेम इसमें आप कनेक्ट कर देंगे। कनेक्ट करने से पहले हमें हिपैरिन जो priming टाइम पे है वहाँ पे हिपैरिन हम कनेक्ट कर देंगे, बोलस देंगे। Then अभी हम connection के बाद हम हिपैरिन सेट करेंगे पेशेंट का देख के कि उसकी बीपी कैसी है, हेपेरिन फ्री है कि लो डोज है, हाई डोज है, ये सारी चीज़ों को देख के हम हिपैरिन सेट कर देंगे। हिपैरिन सेट करने के बाद ये जो डायलिजर है इसको हम फ्लिप कर देंगे, मतलब जो वेनस वाला है वो हम नीचे लाएंगे और आर्टेरियल वाला ऊपर लाएंगे, कुछ एयर होंगे उसको हम निकाल लेंगे। तो thank you guys, ये मेरा आज का वीडियो था। बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। ये नॉर्मल एचडी के लिए है। इस मशीन में बहुत सारे और, अ, फंडामेंटल हैं, जैसे HDF है, अ, पोस्ट डाइल्यूशन, प्री डाइल्यूशन, ये सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें।